ये एक भारतिय तरीका है इसको आम तोर पर पंचामरतम कहा जाता है यानि पांच चीजें जो जीवन के लिए अमरित हैं इसके बारे में कई सारी बातें कही गई हैं कि इन पांच चीजों को संतुलित तरीके से मिला कर पंचामरित खाना हर तरह की थाइरोड संतुलन के लिए बहुत अच्छा है मुझे कोई थाइरोड समस्या नहीं है लेकिन हर हर चीज को संतुलित रखने में कोई बुराई नहीं है क्योंकि ये हर इनसान के शरीर, मन और पूरी खुशाली के लिए बहुत जरूरी है तो थाइरोड एक चीज है कुछ आईरुवेद के जानकार ये भी कहते हैं कि ये कैंसर से भी बचाता है ओ, खुश किसमती से सिर्फ मेरे प्यारे केले बचे हैं आप उन्हें फ्रिज में नहीं रख सकते तो वे ठीक हैं बस केले के पतले पतले टुकडे करें जैसे भी आप चाहते हैं अगर आप इसे बिलकुल मैश किया हुआ चाहते हैं तो बहुत पतला काटिए वरना बस ऐसे और ये हो गया अब इसमें थोड़ा सा गुड़ ये वास्तव में पाम शुगर है लेकिन साधारन गुड़ भी चलेगा घी ए घी मुझे घी ज्यादा पसंद नहीं है तो मैंने थोड़ा ही डाला है ये जरूरी है बिना इलाइची के इसमें मन्चाहा स्वाद नहीं आएगा थोड़े इलाइची की जरूरत है मैं पिछले 49 सालों से घूम रहा हूँ मैं ज्यादा शहद डाल रहा हूँ क्योंकि शायद देर शाम तक मैं और कुछ नहीं खाऊँगा शहद को चम्मत से निकालने में यही समस्या है केवल यही तरीका है और यही काम करता है दही ज्यादा अच्छी हालत में नहीं है यह थोड़ी खटी हो गई है पर फिर भी खाने लाइक है मुंगफली या नारियल और अगर आपके पास ताजा नारियल हो बिना कटा तो समझे की महीने दो महीने या अगर चाहें तो तीन महीने तक के लिए आपके पास पैक्ट भोजन है आज का पंचामरित बहुत खास है क्योंकि जैसा की मैंने कहा देर शाम तक के लिए यही मेरा भोजन है ये थोड़ी किश्मिश है देखिए ये सारी अच्छी चीज़े हैं सूखे मेवे वगएरा तो आमतार पर इसमें पांच चीज़े हैं पर मेरे हिसाब से मैंने और भी चीज़ें डाली है मेरे पास थोड़े काजू भी है इन्हें थोड़ा काटें जिससे ये ऐसे अलग न दिखें जैसे कि कुछ शरार्ती लोग दुनिया में दिखते हैं नहीं नहीं मैं थोड़ा मजा कर रहा हूँ पर क्या करूँ मैं भूखा हूँ जब मैं हिमाले में अकेले ही लंबी यात्रा करता था तब अधिकतर काजू किश्मिश खोपरा यानी सुखा नारियल ही थे जिनकी बदौलत मैं जिन्दा रहा मैं उनको भूला नहीं हूँ मैं हमेशा उनका भारी रहा हूँ रहा मेरा नाश्ता आज मैं थोड़ी टेक्निकल उचाई पर हूँ क्योंकि मैं एक साथ दो कैमरे इस्तमाल कर रहा हूँ इससे बेहतर क्या होगा? आपको मेरा नाश्ता पसंद आया? शमा करें आज के लिए मेरे पास सिर्फ यही है और आप बहुत दूर हैं